हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम St. Thomas Aquinas की बायोग्राफी को पढ़ने जा रहे हैं और इनकी बायोग्राफी से हमें दोस्तों बहुत सारी लर्निंग सीखने के लिए मिलेगा। अगर आप मुझसे पूछो कि एक लाइन में सर बताओ St. Thomas Aquinas हैं कौन, ठीक है, इनके बारे में कुछ बताओ, तो आप ये कह सकते हो जो मध्यकालीन टाइम पीरियड था, ठीक है, मिडाइवल टाइम पीरियड था, उस समय के सबसे महान दार्शनिक थे। इनके विचारों पे अरस्तु को प्रभाव देखने के लिए मिलता है। ये उस समय के ऐसे विचारक थे जिन्होंने धार्मिक कट्टरतावाद से लड़ते हुए धर्म और शिक्षा को एक समान नज़रिए से देखने की कोशिश करी। तो बहुत सारी लर्निंग इनकी लाइफ में से हमें सीखने के लिए मिलेंगी। इससे पहले भी मैंने St. Thomas Aquinas के ऊपर में वीडियो बनाई है, ठीक है, आप वहाँ से पढ़ सकते हो, देख सकते हो। पर कुछ बच्चों को समझ में नहीं आ रहा था, जिसके कारण से आज हम दोबारा से St. Thomas Aquinas के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का वीडियो। सबसे पहले मैं बात करूँ St. Thomas Aquinas के बारे में, तो जो इनका जन्म होता है दोस्तों 1225 में इनका जन्म होता है और 7 मार्च 1274 को इनकी मृत्यु हो जाती है। 13वीं शताब्दी के सबसे महान दार्शनिकों में से एक थे St. Thomas Aquinas. उसके बाद दोस्तों हम बात करें तो इनका जो जन्म होता है 1225 में इटली के नेपल्स राज्य के अंदर में इनका जन्म होता है और नेपल्स राज्य के एक्विनो नगर के अंदर में ये पैदा होते हैं। इनके पिता जो थे वो एक काउंट थे और इनकी माता थियोडोरा के नाम से जानी जाती थी। दोस्तों सभी बच्चों की माता-पिता के अंदर में क्या होता है कि वो सोचते हैं कि उनका बच्चा आगे चल के डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, ऐसा ये सोचते हैं। सभी माँ-बाप सोचते हैं कि मेरा बेटा डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, टीचर बने, ठीक है, साइंटिस्ट बने, मतलब इस तरह की चीज़ें होती हैं। इनके माता-पिता भी सेम यही सोच रहे थे। पर St. Thomas Aquinas का शुरू से ही धार्मिक धर्म की तरफ थोड़ा झुकाव ज़्यादा था, धार्मिक कट्टरता बात थोड़ी सी थी, धर्म की तरफ झुकाव ज़्यादा था। और वो अपनी स्कूली शिक्षा खत्म होने के बाद क्या करते हैं, वो एक धर्म संस्था से जुड़ जाते हैं और उस धर्म संस्था से बाहर निकालने के लिए इनके माँ-बाप बहुत ज़्यादा प्रयत्न करते हैं, बहुत ज़्यादा प्रयास करते हैं। प्रयास क्या करते हैं, इनको लालच देते हैं कि बेटे आजा, छोड़ दे, मैं तुझे ये दूंगा, वो दिलाऊंगा। नॉर्मल हर माँ-बाप यही करते हैं और वो भी यही कर रहे थे। उनको डराने की कोशिश करी, उनको धमकाने की कोशिश करी, हर तरह का पैतरा आजमाया, पर St. Thomas Aquinas नहीं माने, ठीक है। उसके बाद वो अपनी धार्मिक धार्मिक शिक्षा प्राप्त करने के लिए पेरिस चले जाते हैं, ठीक है, और वहाँ पे उन्होंने आध्यात्मिक नेता को चुनते हैं। आध्यात्मिक नेता कौन होते हैं, तो उस समय के अल्बर्ट जो थे वो बहुत बड़े धार्मिक नेता के तौर पे जाने गए। उनके चरणों में बैठकर वो धार्मिक शिक्षा प्राप्त करते हैं, धार्मिक शिक्षा प्राप्त करते हैं। यहाँ पर जब उन्हें धार्मिक शिक्षा मिल जाती है तो उसके बाद वो वापस से इटली आते हैं। इटली आने के बाद वापस से वो क्या करते हैं, 1225 ईसा में वो अपना अध्यापन कार्य समाप्त कर देते हैं और वहाँ से पढ़ाना शुरू करते हैं, ठीक है, वो टीचिंग शुरू कर देते हैं। उनको टीचिंग में रुचि आने लगी। टीचिंग में रुचि आने के बाद उन्होंने कई सारे इटली के संस्थाओं में पढ़ाना शुरू किया।
बाद में दोस्तों उसी दौरान पे क्या होता है कि वो एक विलियम ऑफ मैकावर से मिलते हैं, ठीक है, मैकावर करके एक व्यक्ति होते हैं विलियम मैकावर, उनसे मिलते हैं और उनके संपर्क में आने के बाद वो अरस्तु के जो टीकाएं होती हैं, अरस्तु के लिखी गई तर्कशास्त्र के ऊपर टीकाएं लिखना शुरू करते हैं। अब टीकाएं होती क्या हैं इसके बारे में हम बात करें तो आपने भगवत गीता पढ़ी होगी, महाभारत पढ़ी होगी, तो बहुत बार उनके फ्रंट पेज पे लिखा रहता है कि भगवत गीता टीका। टीका मतलब क्या होता है कि जैसे मान लो आपने कोई बुक पढ़ी और पढ़ने के बाद आपको जो समझ में आया, ठीक है, जो भी आपको लगा समझ में आया आपने वो बताया, वो टीका कहलाता है। और एक होता है एज इट इज़, ठीक है, यथार्थ। आप अगर आप श्रीमद् प्रभुपाद का अगर आप भगवत गीता पढ़ोगे तो उस पर लिखा रहेगा यथार्थ, एज इट इज़। इसका मतलब ये है कि श्रीमद् प्रभुपाद ने जो भगवत गीता पढ़ी थी, जहाँ से उन्होंने पढ़ा, ठीक है, उसको जो उनको एज इट इज़ उतारा, एकदम जो था रियल वही उतार दिया, ठीक है। पर कई जगह पे आप भगवत गीता पढ़ोगे तो वहाँ पे लिखा रहेगा टीका। टीका का अर्थ ये हुआ कि उन्होंने पढ़ा, पढ़ने के बाद अब समझाने के लिए अपनी लैंग्वेज में अपने हिसाब से उन्होंने उसको बयान किया, तो टीका कहलाता है, ठीक है। समझ में आता है आप सभी को? तो यहाँ पे जो सेंट Thomas Aquinas थे, जब विलियम मैकोवर के संपर्क में आते हैं तो उन्होंने क्या करते हैं, अरस्तु के कई सारे जो विचार थे, तर्क संगत जो थी उनकी तर्कशास्त्र था, उस पर टीकाएं लिखी। और उस समय के जो भिक्षु हुआ करते थे उनको विश्वविद्यालय के अंदर में उपाधि देने का प्रावधान नहीं था, नहीं दे सकते थे। पर सेंट Thomas Aquinas की पहचान पोप तक थी और पोप के हस्तक्षेप के बाद पोप को इटली के अंदर में सबसे महान माना जाता है, ठीक है। वहाँ पे अगर पोप ने कुछ बोला है तो वो समझो ब्रह्मा के द्वारा लिखी गई लकीर है, ब्रह्मा ब्रह्मा द्वारा बोला गया वो चीज़ें हैं, ठीक है। ब्रह्मशास्त्र एक तरह से मान लो कि वो कभी भी काटे नहीं कटता, ठीक है, ब्रह्मास्त्र है वो। तो पोप के द्वारा इटली में बहुत ज़्यादा मान्यता है पोप को, तो पोप ने हस्तक्षेप किया कि भैया आप भिक्षुओं को भी उपाधि दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है विश्वविद्यालय के अंदर में। तो पेरिस विश्वविद्यालय के अंदर में दोबारा से इनको Admission मिलता है और वहाँ पे इन दोबारा से पढ़ते हैं। और उसके बाद बारह सौ छप्पन में, ठीक है, देखो बारह सौ बावन के अंदर में वो अध्ययन पढ़ा वढ़ा रहे होते हैं, पेरिस में जाते हैं शिक्षा ग्रहण करने के लिए, और बारह सौ छप्पन के अंदर में, ठीक है, इनको मास्टर ऑफ थियोलॉजी के नाम से सम्मानित किया जाता है, ठीक है। मास्टर ऑफ थियोलॉजी में इन्होंने स्टडी करते हैं और पूरा कंप्लीट करते हैं और उनको उपाधि मिल जाती है मास्टर ऑफ थियोलॉजी की, ठीक है। उसके बाद आप बात करोगे तो इसके उपरांत वो ईसाई धर्म के बारे में अनेक ग्रंथ लिखकर ईसाइयत की बहुत सेवा करते हैं भाई, ठीक है। बहुत सारी ग्रंथ लिखते हैं ईसाई के बारे में, बहुत सारे धार्मिक विचारों को वो फैलाते हैं, ठीक है, ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करते हैं। पोप तथा अन्य राजाओं राजा भी अनेक धार्मिक विषयों पर उनकी सलाह लेने लगे। एज ए सलाहकार भी नियुक्त किया जाने लगा इन्हें कि अगर कभी भी धार्मिक विचारधारा उनसे चाहिए होती, धर्म से रिलेटेड कोई भी पूछ चीज़ें पूछनी होती थी तो इनको बुलाया जाता था। इस समय उसकी ख्याति चारों तरफ फैल चुकी थी, बहुत ज़्यादा नाम था, चारों तरफ इनको लोग जानते थे।
अपने समय में महान प्रकांड विद्वान अल्प आयु में ही 1274 में इनकी मृत्यु हो जाती है और उसकी मृत्यु के बाद सोलह शता सोलहवीं शताब्दी में जब इनकी मृत्यु हो जाती है, ठीक है, देखो 1274 में इनकी मृत्यु होती है, 1225 में इनका जन्म होता है, तो बहुत लंब छोटा टाइम पीरियड रहा इनका लाइफ का, ठीक है, ज़्यादा बड़ा टाइम पीरियड नहीं रहा। और इनकी मृत्यु के बाद इनको सोलहवीं शताब्दी के अंदर में डॉक्टर ऑफ चर्च के नाम से उपाधि दी जाती है, ठीक है, doctor of church. Doctor of church मतलब क्या होता है, ऐसा व्यक्ति जिसको किसी टॉपिक के ऊपर में, चर्च के रिलेटेड टॉपिक के ऊपर में महारत हासिल हो, उसको वो ठीक कर सकता है, उसको बना सकता है। डॉक्टर का मतलब क्या होता है कि आपको बीमारी है, आप डॉक्टर के पास जाओगे, डॉक्टर क्या करेगा, दवाई देगा और आप उससे ठीक हो जाओगे, ठीक है। तो सेम यहाँ पर इनको डॉक्टर ऑफ द चर्च के नाम से सम्मानित किया गया, ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। तो ये इनकी थोड़ी सी छोटा सा डिटेल था। आगे हम नेक्स्ट पेज पे पढ़ चलते हैं, छोटा सा ही बायोग्राफी करने वाले हैं और बहुत इंटरेस्टिंग है, सीखने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं। यहाँ पर हम आगे बात करें सेंट थॉमस इंपॉर्टेंट क्यों है आज के समय में, हमें इनकी ज़रूरतें क्यों है। तो दोस्तों देखोगे ना कि धार्मिक कट्टरतावाद जो है बहुत अपने चरम पर है, एकदम अपने चरम पे पहुंच चुका है धार्मिक कट्टरतावाद, ठीक है, जिसके कारण से आज के समय में हमें सेंट Thomas Aquinas जैसे जो विचारक हैं उनकी हमें ज़रूरत है, ठीक है, सेंट Thomas Aquinas की ज़रूरत है। अब देखो इंपॉर्टेंट क्यों है, तो सेंट Thomas Aquinas एक शैक्षिक दार्शनिक थे, उन्होंने शिक्षा को लेकर अपने विचार रखे सबके सामने, इसके कारण से उन्हें महान माना जाता है। उन्होंने ईसाई धर्मशास्त्र और अरिस्टोलिनियन दर्शन का एक व्यापक संश्लेषण किया। अरिस्टोलिनियन मतलब क्या, देखो अरस्तु, अरस्तु के द्वारा जो लिखा गया चीजें था, जिनको उन्होंने अरस्तु की तर्क तर्क शास्त्र था उसकी टीकाएं लिखी, उसी को हम अरिस्टोटेलियन कहते हैं। समझ में आता है। तो दर्शन का एक व्यापक संश्लेषण तैयार किया जिससे लोगों तक ये पता चला कि अरस्तु की क्या विचारधारा है, ठीक है, अरस्तु की विचारधाराओं से क्या क्या चीज़ें हमें सीखने के लिए मिल सकती है। आपको पता होगा कि अरस्तु को फादर ऑफ द पॉलिटिक्स के नाम से भी जाना जाता है, तो वो पूरे समाज में फैलाने का काम किया उन्होंने, शिक्षा को बढ़ावा देने का काम किया, ठीक है। उसके साथ साथ रोमन कैथोलिक के सिद्धांतों से बहुत ज़्यादा प्रभावित थे, उन्होंने रोमन कैथोलिक को अपने सिद्धांतों से प्रभावित किया। उन्नीस सौ सत्रह के अंदर में वो चर्च के आधिकारिक दर्शन के रूप में अपनाया गया उन्हें, ठीक है। चर्च के आधिकारिक दर्शन, आधिकारिक दर्शन मतलब क्या होता है कि किस तरह से चीज़ें चल रही हैं चर्च के अंदर में, उसको सलाह देना, उसको नियुक्त करना, उसको पूरा संचालन करना, उसके लिए उनको नियुक्त किया गया, अपनाया गया उन्हें, ठीक है। बाद में वो धर्मनिरपेक्ष दर्शन के भीतर भी थासिज्म के विचारों का महत्वपूर्ण स्कूल बन गया। मतलब बात के अंदर में क्या होता है कि वो धर्मनिरपेक्षता की बात करने लगते हैं, आगे शिक्षा को बढ़ोतरी देने की बात करते हैं, तो ये सारी चीज़ें आगे हमें देखने के लिए मिलती है दोस्तों। यहाँ पे हम आगे बात करें तो सेंट Thomas Aquinas की अगर हम राजनीतिक विचारों की बात करें कि राजनीतिक विचार कैसे थे उनके, ठीक है, क्योंकि उन्होंने राजनीतिक विचारों के ऊपर में भी बहुत सारी चीज़ें बोली हैं जिसको आज हम पढ़ते हैं। तो सेंट Thomas Aquinas का राज्य का सिद्धांत बहुत ज़्यादा पढ़ा जाता है, अक्सर कई बार Exam में पूछा भी जाता है कि सेंट Thomas Aquinas का राज्य का सिद्धांत क्या है, ठीक है। तो मैं अभी बस यहाँ पे यही बता रहा हूँ आपको कि क्या-क्या विचार उन्होंने बोला था, किस किस टॉपिक के ऊपर उन्होंने बोला है, ठीक है, क्या बोला है वो आगे, आगे हम किसी और वीडियो में बात करेंगे और डिटेल में, डिटेल में बात करेंगे, ठीक है। तो सेंट Thomas Aquinas का जो राज्य का सिद्धांत है उसको हम अक्सर पढ़ते हैं।
सेंट Thomas Aquinas का सरकार का सिद्धांत कि गवर्नमेंट किस तरह से वर्क करनी चाहिए, ठीक है, एक राजतंत्र कैसा होता है उसके ऊपर में, ठीक है, इनके विचार ये बहुत ज़्यादा फेमस है, ठीक है। निरंकुश शासन सरकार के ऊपर में, सरकार के कार्य के ऊपर में, चर्च और राज्य का संबंध क्या होता है, धर्म और शिक्षा का संबंध क्या होता है, ठीक है, धर्म और राज्य किस तरह से चलते हैं इसके बारे में, ठीक है। सेंट एक्विनस की दासता मतलब जो दास प्रथा थी उसको लेकर, ठीक है, सेंट एक्विनस को संपत्ति के विचारों में कि धन संपत्ति को लेकर, कानून वर्गीकरण को लेकर, कानून की परिभाषा को लेकर, कानून के प्रकार को लेकर, शाश्वत कानून को लेकर, प्राकृतिक कानून को लेकर, दैवीय कानून को लेकर, मानवीय कानून को लेकर बहुत सारे विचार इन्होंने समाज के सामने रखे, ठीक है, जिसके कारण से इन्हें ये माना गया कि ये धर्म के साथ साथ शिक्षा को भी बढ़ोतरी चाहते हैं। नहीं तो आप देखोगे दोस्तों जितने भी अगर आप मिडाइवल, अगर आप हिस्ट्री के स्टूडेंट हो, ठीक है, या फिर हल्का सा भी हिस्ट्री में आपका रुचि है, तो आप ये देखोगे कि मिडाइवल टाइम पीरियड के अंदर में जो यूरोप के अंदर में जितने भी विचारक आए वो कहीं ना कहीं धार्मिक कट्टरतावाद से प्रभावित थे। धार्मिक कट्टरतावाद बहुत ज़्यादा था, अपने चरम पर था उन सभी के अंदर में। पर सेंट Thomas Aquinas का जो प्रभाव देखने के लिए मिलता है उस पर डायरेक्टली अरस्तु का प्रभाव मिलता है, क्योंकि इन्हीं सभी टॉपिक्स के ऊपर में जो भी मैंने अभी बताया ना सेंट थॉमस का, इन्हीं सभी टॉपिक के ऊपर में फादर ऑफ पॉलिटिक्स के भी बहुत सारे विचार आपको देखने के लिए मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप ये मान सकते हो कि अरस्तु के विचारों से बहुत ज़्यादा ये प्रभावित थे, ठीक है, समझ में आता है। आगे हम बात करें तो यहाँ पे सेंट Thomas Aquinas ने साम्यवाद के ऊपर में भी बात करी, ठीक है, इनको साम्यवाद का बहुत बड़ा विचारक के तौर पे भी जाना जाता है दोस्तों, ठीक है। तो इन्होंने ये माना, एक्विनस का मानना था कि धर्म विज्ञान ही सर्वोच्च ज्ञान है, ठीक है, धर्म विज्ञान मतलब धर्म और विज्ञान ही सर्वोच्च ज्ञान है, ठीक है। जो धर्म, जो ज्ञान अन्य शाखाओं, नीति शास्त्र, राजनीतिक शास्त्र तथा अर्थशास्त्र को अपने अधीन रखता है। ये मानता है कि भैया अगर आप धर्म को जान लिए, धर्म को पढ़ लिए, तो आप क्या कर सकते हो, नीति शास्त्र आपके कंट्रोल में रहेगी, राजनीतिक शास्त्र आपके कंट्रोल में रहेगी और अर्थशास्त्र आपके कंट्रोल में रहेगी, इन्होंने ये माना, ठीक है। इसी प्रकार एक्विनस के मध्य युग में तीन महान बौद्धिक विचारधाराएं थी, ठीक है, जिन्होंने तीन महान बौद्धिक विचारधाराओं की बात करी इन्होंने। पहले कहते हैं सार्वभौमिकतावाद, ठीक है, इन्होंने तीन विचारधारा रखी, ठीक है, कौन कौन सी विचारधारा को इन्होंने अपनाया और लोगों के सामने रखा, तो इन्होंने सबसे पहले रखते हैं सार्वभौमिकतावाद की बात करते हैं कि भैया सब समान हो, सार्वभौमिकतावाद हो, सभी को समान अधिकार मिले, इसकी बात करते हैं। विद्वतावाद की बात करते हैं जिसमें पढ़ाई लिखाई शिक्षा के बारे में बात करते हैं, विद्वानतावाद, ठीक है। अरस्तुवाद मतलब अरस्तु को विचारधाराओं को फॉलो करने की बात करते हैं और इसी से ये समन्वयवाद का स्थापित करते हैं। जो आप पढ़ रहे हो ना समन्वयवाद, समन्वयवाद एक्विनस का समन्वयवाद क्या है, तो यहाँ पे ये बन जाता है, ठीक है। तो एक्विनस ने समन्वयवाद के सबसे आधुनिक विचारकों में से एक माना जाता है एक्विनस को, ठीक है। आरंभिक विचारक मान लो, आधुनिक विचारक मान लो, और मिडाइवल टाइम के सबसे पहले विचारक के तौर पे देखा जाता है, ठीक है। तो इन्होंने क्या माना कि अगर आप धर्म विज्ञान को जान लेते हो तो आपका राजनीतिक शास्त्र, नीति शास्त्र, अर्थशास्त्र आपके अधीन रहता है, आपके कंट्रोल में रहता है। और उन्होंने तीन लॉजिक दिए, बौद्धिक विचारधाराएं रखी सबके सामने में, जिसमें सार्वभौमिकवाद, विद्वानतावाद और अरस्तुवाद का एक बात कही उन्होंने। तो वीडियो दोस्तों आज का इतना ही था, ठीक है। आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके बताइएगा, और अगर आपको हमारे The E Nub के से जुड़ना है तो हमारे डिस्क्रिप्शन के अंदर में लिंक दिया हुआ है, किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से जुड़िए, आप हमें वहाँ पे कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। जो भी आपका ओपिनियन हो इस वीडियो के रिगार्डिंग आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। आपके कमेंट से हमें मोटिवेशन मिलता है, हम और वीडियो के लिए प्रिपेयर करते हैं। और आपके पास कोई टॉपिक हो जो चाहते हो जिस पे वीडियो आना चाहिए, किसी और की बायोग्राफी अगर पढ़नी हो तो आप कमेंट कीजिए, मैं आपके लिए वो बायोग्राफी बनाऊंगा, ठीक है। तो बहुत सारी लर्निंग है सीखने के लिए, इनकी बायोग्राफी में से आप सीखिए, ठीक है। आपको बहुत सारी जानकारी मिलेगी जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आज के समय लाइफ में। तो friends, thank you for watching me, thank you for listening me, bye bye, take care, all the best.